Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, और आज की क्लास में हम vilom shabd के quiz कंपटीशन को करेंगे। ओके, तो सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इसके vilom shabd के हैं उन क्वेश्चंस को हम देखेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उनके पहले vilom shabd जानेंगे, उसके बाद इसका quiz हम करेंगे। तो चलिए बताते हैं इसके कुछ vilom shabd। आदि का vilom shabd अंत होता है और अंत का क्या होता है? आदि। अंतरंग का vilom shabd होता है बहिरंग। आकाश का पाताल, आचार का अनाचार, उद्गम का उद्गम यानी निकलना और विलय यानी जाकर के मिलना। उद्गम का vilom shabd विलय। एक का अनेक। कर्कश का होता है सुशील, है ना। कर्कश का क्या होता है? सुशील, या इसको मधुर भी बोलते हैं। कर्कश का सुशील या मधुर। खिलना का मुरझाना, खिलना का मुरझाना। अकंटक या कंटकित, कंटकित मतलब कांटों से भरा हुआ, ओके, और अकंटक मतलब कांटों में जिसमें ना हो। अक्षत का होता है विक्षत, आकर्षण का विकर्षण, आत्मविश्वास का आत्मसंशय, उद्दांत का अनुदांत, याद रखिएगा उदात्त का अनुदात, ओके, उदा, ये इंपॉर्टेंट है, उदात्त का अनुदात। एकेश्वरवाद का बहुदेववाद या बहुईश्वरवाद। का पुरुष पुरुषार्थी, ये नया है आपके लिए, का पुरुष और पुरुषार्थी, पुरुषार्थी। और खुशकिस्मत का बदकिस्मत, ये तो आप जानते ही हैं, ओके। Then और कुछ पर्यायवाची देखेंगे। घटक का पर्यायवाची समुदाय, ओके। घना का छितरा, घना मतलब घना घना और छितरा मतलब फैला हुआ, ओके। चिर का अचिर, चिर का अचिर। चिरस्थायी जो हमेशा के लिए रुका रहे, अल्पस्थायी जो हमेशा के लिए ना हो। दयालु का निर्दयी, धरा का गगन, धरा यानी जमीन और गगन यानी आसमान। प्रत्यय का अप्रत्यय, प्रत्यय का अप्रत्यय, है ना।
प्रत्यय अप्रत्यय
और इसके बाद दुराचारी का सदाचारी, ध्रुव का अस्थिर, ध्रुव का अस्थिर। एक तरीके से समझ सकते हैं कि जो ध्रुव होता है वो एक तरफ ही पाया जाते हैं और ध्रुव का उल्टा हो गया अस्थिर। प्रभु का हो गया भृत्य, प्रभु का भृत्य, याद कर लीजिए इसको, प्रभु का भृत्य। फाटक का पर्यायवाची हाटक, ये लीजिए, मुझे भी पहले पता नहीं था। फाटक का पर्यायवाची हाटक। फुल का पर्यायवाची म्लान, फुल का पर्यायवाची म्लान। बचपन का यौवन, बचपन का यौवन, यौवन यानी जवानी, बचपन यानी बचपन जानते हैं। बहिष्कार का स्वीकार, इच्छुक का अनिच्छुक, इच्छुक मतलब जिसकी इच्छा हो, अनिच्छुक मतलब जिसकी इच्छा ना हो। भोला का पर्यायवाची चालाक, इज्जत का बेइज्जत, भगवान का पर्यायवाची भगवती, सॉरी पर्यायवाची बोल रहा हूँ, माफ कीजिएगा, ये सबके सब विलोम है, मैं गलती से पर्यायवाची बोल गया, यहाँ से शायद बोला मैंने। फाटक का विलोम हाटक, फुल का म्लान, बचपन का विलोम यौवन, बहिष्कार का विलोम स्वीकार, इच्छुक का अनिच्छुक और भोला का विलोम चालाक, इज्जत का विलोम बेइज्जत, भगवान का विलोम भगवती, इष्ट का विलोम अनिष्ट, भय का साहस, ठीक है, इधर का विलोम उधर, बड़ा का छोटा, उद्दत का विनत, फैलना का सिकुड़ना, एड़ी का विलोम है चोटी, क्योंकि एड़ी शरीर में सबसे नीचे और चोटी सबसे ऊपर। प्रगल्भ का विलोम शब्द है अप्रगल्भ, कलंकित का निष्कलंकित, धवल का श्याम, धवल मतलब होता है एक तरीके से सफ़ेद, धवल का नाम जान लीजिए, सफ़ेद को श्वेत को बोलते हैं धवल, सफ़ेद हो गया तो सफ़ेद को सफ़ेद भी बोलते हैं, श्वेत भी बोलते हैं और श्वेत को धवल भी बोलते हैं, ठीक है ना। <clears throat> ये हो गया। इसके बाद गुप्त, गुप्त का होता है प्रकट, गुप्त मतलब जो छिपा हुआ हो, प्रकट यानी जो सबके सामने हो। दृश्य का अदृश्य, चोर का साधु, और कल हमने पढ़ा था साधु का, हमने कल पढ़ा था vilom shabd असाधु, साधु का vilom shabd हमने पढ़ा था असाधु।
असाधु।
घात का प्रतिघात, घात का प्रतिघात, तो ये घात का vilom shabd हो गया प्रतिघात, ठीक है। अब आइए देखते हैं कुछ हमारे सामने प्रश्न उत्तर हैं, आपको इन प्रश्नोत्तरों के सभी को जवाब देने हैं, तो दीजिए इन सबके जवाब। ये quiz आपके सामने है, देखते हैं किसको कितना बनता है। पहला है गरिमा का vilom shabd बताइए, गरिमा का vilom shabd. चलिए, तो गरिमा का vilom shabd है लघिमा, गरिमा का vilom shabd है लघिमा। अथ का vilom shabd बताइए, अथ का vilom shabd सही है इति।
इति।
किस युग में vilom shabd नहीं है, कौन सा युग्म है इसमें जोड़ा जिसमें vilom shabd नहीं है? प्रगट का गौण, वक्र का रिजु, ये तो सही बात है। व्यस्त का अकर्मण्य, प्रफुल्ल का म्लान। हम्म, तो कौन सा नहीं है ये देखिए, प्रकट का गौण vilom shabd नहीं है, क्योंकि प्रकट का, प्रकट का होगा गुप्त होगा, वेरी गुड।
प्रकट का गौण। प्रकट का
और गौण जो होता है वो होता है मुख्य का उल्टा, है ना, तो इसलिए ये शब्द जो है, ये वाला ए वाला जो ऑप्शन है इसमें vilom shabd नहीं है। अगला, किसमें vilom shabd है, इसमें देखना है कि किसमें vilom shabd है। फोर्थ क्वेश्चन, क्रोध शांत, स्थावर अस्थावर, वन्य अवन्य, विधि निषेध, बताइए कौन सा चौथे क्वेश्चन में vilom shabd किसी में पाया जा रहा है, किसमें vilom shabd है? फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन में कहां पर vilom shabd है? भाई वन्य का अवन्य होता नहीं है, स्थावर का स्थावर होता नहीं, स्थावर का होता जंगम, ठीक है ना, ना क्रोध का शांत नहीं होता होगा।
क्रोध का शांत।
करेक्ट आंसर है विधि का निषेध। लिख लीजिए, vilom shabd होता है विधि का निषेध। ठीक है, तो यहाँ पर विधि का निषेध है। यथार्थ का vilom shabd बताइए, पांचवा क्वेश्चन, यथार्थ का। यथार्थ मतलब जो वास्तव में है, और यथार्थ का क्या होगा? जो ना हो वास्तव में, काल्पनिक या काल्पित। काल्पनिक या काल्पित, जैसे आप जो कल्पना करते हैं कि टाइम मशीन होगी उसको बोलते हैं कल्पित। ठीक है ना। जागृत यानी कि जो जाग रहा है, जागृत का vilom shabd बताइए, छठवां क्वेश्चन, जागृत का। जागृत का जो सो रहा है, सोने क्या बोलते हैं? सुषुप्त। देख लीजिए, सुषुप्त, जागृत का सुषुप्त। विमुख का बताइए, सातवां क्वेश्चन, विमुख का। विमुख मतलब दूसरे की तरफ ध्यान देना, उन्मुख मतलब किसी विशेष की तरफ ध्यान देना, तो विन्मुख का हो गया उन्मुख। अजेय का vilom shabd बताइए, अजेय जिसे जीता ना जा सके, अजेय लिखा है क्वेश्चन नंबर आठवां, अजेय जिसे जीता ना जा सके, अजेय, और जिसे जीता जा सके उसे बोलते हैं जेय, जिसको जीता जा सके, है ना। अजेय मतलब जिसको कोई हरा ना सके वो अजेय होता है, ठीक है ना, जो कभी किसी से हार ना सके वो अजेय होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न में से कौन सा vilom shabd सही नहीं है? कौन सा सही नहीं है आपको बताना है। नेकी का बदी, सही बात है। निषिद्ध का विहित, ये भी सही है, ठीक है ना, निषिद्ध का विहित ये भी सही है। धृष्ट का विनीत, ये भी सही है। घरेलू का सामाजिक, ये सही नहीं, घरेलू का बाहरी हो जाएगा, घरेलू मतलब घर से संबंधित और बाहरी सामाजिक नहीं होगा, तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इसने बोला कौन सा सही नहीं है, तो ये हमारा आंसर बनेगा question number, sorry option number D ninth का।
घरेलू का सामाजिक गलत।
ऑप्शन नंबर टेंथ की बात करते हैं, निम्नलिखित vilom शब्दों में से कौन सा युग्म सही नहीं है? फिर से बताना है कि कौन सा युग्म नहीं है, क्वेश्चन नंबर टेन। ओके, मुनाफा लाभ, लियो भाई पहले में ही गलत गलत हो गया, ये सही है भाई। मुनाफा और लाभ तो पर्यायवाची हुए ना, vilom थोड़ा ना हुए, क्योंकि मुनाफा का मतलब भी प्रॉफिट होता है और लाभ का मतलब भी प्रॉफिट होता है, तो ये तो पहले में ही आ गया।
लाभ का मतलब भी प्रॉफिट है।
बाकी देख लेते हैं नॉलेज के लिए, ग्रहीत का व्यक्त, दीर्घकाय का कृशकाय, क्रम का व्यतिक्रम। चलिए याद रखेंगे इनको vilom शब्दों को। अगला क्वेश्चन है, किस विलो, किस युग्म में vilom shabd नहीं है? किस युग्म में vilom shabd नहीं है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह, किसमें vilom shabd नहीं है? प्रवृत्ति, निवृत्ति, बहिरंग, अंतरंग, ये तो है। प्रत्यक्ष, परिवर्ती, पदोन्नत, पदावनत। ओके, तो देखिए प्रत्यक्ष का अप्रत्यक्ष होता है, ये vilom shabd नहीं है। प्रत्यक्ष का क्या होता है? अप्रत्यक्ष, ठीक है ना। बाकी vilom shabd में देख लीजिए, पदोन्नत का पदावनत, पदोन्नत का पदावनत, और प्रवृत्ति का निवृत्ति, प्रवृत्ति का निवृत्ति। सं-, संतोष का vilom shabd बताइए, क्वेश्चन नंबर बारह, संतोष का असंतोष। स्वाधीन मतलब आजाद, आजाद का क्या होगा? पराधीन, स्वाधीन का पराधीन। अब गुलाम भी होता है, मगर देखिए स्वाधीन में धीन लगा है तो इसका भी धीन होगा, पराधीन।
ओके, क्वेश्चन नंबर तेरहवें का सी हो गया। क्वेश्चन नंबर चौदहवां बताइए, चौदहवां, निम्न में से क्षणिक शब्द का विपरा विपरीत, क्षणिक मतलब जो पल भर के लिए हो, और पल भर का उल्टा जो जिंदगी भर के लिए हो क्या होता है? शाश्वत, जो हमेशा के लिए उसको क्या बोलते हैं? शाश्वत। अनुराग का vilom shabd बताइए, बहुत ही सिंपल है, अनुराग का विराग, अनुराग का विराग।
विराग।
अगला बताइए सोलहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा युग्म सही नहीं है? प्रसारण का संकुचन सही है, ओजस्वी का निस्तेज सही है, ओके ये भी जानते हैं आप ओजस्वी का निस्तेज। और बताइए भिग्ग का क्या होता है, याद है आपको? भिग्ग का अभिज्ञ होता है, है ना? तो ये सभिज्ञ लिखा है तो ये वाला गलत है, तो करेक्ट आंसर यही होगा, क्योंकि उसने पूछा है कौन सा सही नहीं है, तो सही ये वाला नहीं है, तो हमें यही आंसर देना पड़ेगा, क्योंकि उसने पूछा गलत कौन सा है, तो गलत बताना है हमें, तो ये है करेक्ट आंसर। देहाती का क्या होता है? शहरी, शहर में रहने वाला शहरी, गांव में रहने वाला देहाती।
शहरी। देहाती।
समष्टि का vilom shabd बताइए, समष्टि का vilom shabd, समष्टि का vilom shabd होता है व्यष्टि, समष्टि का vilom shabd व्यष्टि। अवर का vilom shabd कल बताया था मैंने, बताइए अवर का vilom shabd क्या होगा? प्रवर, ठीक है ना। और बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, अभिज्ञ का vilom shabd क्या होगा? अभिज्ञ का क्वेश्चन नंबर 19, अभिज्ञ का vilom shabd होता है अनभिज्ञ, है ना, ठीक है ना। और अज्ञ का होता है विज्ञ। हाँ, ऋजुता, ऋजुता यानी कि सीधापन, ऋजुता का बताइए क्या होगा? 20 क्वेश्चन, ऋजुता का बताइए क्या होगा? ऋजुता का वक्रता, ऋजुता का वक्रता। उत्कर्ष का बताइए क्या होगा? सब लोग जानते होंगे उत्कर्ष का होता है अपकर्ष, उत्कर्ष का अपकर्ष। तो मित्रों ये रही आज की vilom शब्दों की क्लास। कमेंट करके जरूर बताइए, वीडियो आपको मिल जाएगा कि कैसी लगी आज की क्लास। धन्यवाद।